Guinness book of world records के बारे में सुना है आपने? दुनिया की अजीबो गरीब चीजें उसमें शामिल होती हैं। आज फाइनली इंडियन सिनेमा ने भी इस वर्ल्ड रिकॉर्ड वाली बुक में एंट्री मार दी है, लेकिन जिस तरीके से मारी उससे खुशी बिल्कुल नहीं होगी आपको, क्योंकि project k से prabhas का first look रिवील किया गया तो देखते ही समझ आ गया कि इससे घटिया ना तो कुछ कभी बना होगा और ना ही कभी बन सकता है। सोच के देखो, ये इन लोगों के हिसाब से सबसे बेस्ट चीज है इस फिल्म की, तभी अपने लीड कैरेक्टर का first look बोल के लॉन्च किया गया। बाप रे, पूरी फिल्म कैसी होगी सोच के अभी से डर लगने लगा है। मुझे तो यकीन नहीं हो रहा ऐसा poster अप्रूव किसने कर दिया जिसको देखकर लोग पूछ रहे हैं ऑफिशियल है या फिर फैन मेड। मतलब इसको फैन मेड बोलना भी बेइज्जती के बराबर है, वहां तो लोग अच्छी खासी क्रिएटिविटी बाहर निकालते हैं। अरे इंसानों को छोड़ो यार, मशीन्स इससे अच्छा poster बना देती हैं। एआई वगैरह के डिजाइन में हमेशा prabhas वैसे दिखते हैं जैसा हम लोग उनको देखना चाहते हैं, एक larger than life powerful look. ये poster तो ऐसा लग रहा है prabhas का फेस किसी दूसरे फोटो पे कॉपी पेस्ट मार दिया है, बस सर किसी और का, शरीर किसी दूसरे का। देखना जरा ये हॉलीवुड की फिल्म ब्लैक एडम वाला poster सेम टू सेम अपना ये project k जैसा नहीं लग रहा। थोड़ा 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 पॉपुलर चॉइस में जाओगे तो आयरन मैन जिंदाबाद, पूरा डिजाइन वहां से उठा लिया, बस फेस की अदला बदली। और फेस के एक्सप्रेशंस तो वही Adipurush जैसे लग रहे हैं सेम टू सेम, बस हेयर कट थोड़ा सा चेंज कर दिया फोटोशॉप से। यार मुझे तो लगता था कि बॉलीवुड स्टार्स में इतना घमंड होता है कि वो अपने फैंस को फॉर ग्रांटेड लेते हैं, लेकिन आज पता चला ये दिक्कत नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट की नहीं है, हर फिल्म इंडस्ट्री में ही बेचारे फैंस की कदर करना किसी को नहीं आता। prabhas सर, मतलब आपको कितने चांसेस चाहिए अब, ऐसे कैसे काम चलेगा बॉस? एक के बाद दो, दो के बाद तीन, मतलब अब तो गिनती खत्म होने लगी है उंगलियों की, लेकिन आपकी गलतियां खत्म ही नहीं हो रही हैं। अब स्टारडम से थोड़ा बाहर निकलिए और अच्छा सिनेमा बनाने पे थोड़ा फोकस करिए। लोग दबी आवाज में ही सही लेकिन अब बोलने लगे हैं prabhas पे इतना पैसा क्या देखकर लगाया जाता है, जवाब देना पड़ेगा आपको सर। बाहुबली में prabhas को देखा है आपने, वो अपने कैरेक्टर में फिट होने के लिए कितनी ज्यादा मेहनत करते होंगे, चेहरे से दिख जाएगा उनके। टाइम लगता है ऐसे बड़े-बड़े कैरेक्टर्स को लोगों के सामने प्रेजेंट करने में, यही कमाल होता है रियल लुक्स का, एक बार देखो तो कभी भूल ना पाओ। जबकि ये वीएफएक्स वगैरह से poster कितना भी हाईफाई बना लो आप, इसमें कभी वो कनेक्शन फील नहीं करोगे जो नेचुरल फोटोज में किसी को देखकर होता है। कल तक मैं खुद बोल रही थी project k पूरे इंडियन सिनेमा की शक्ल बदल के रख देगा, हमारे पास ऐसी फिल्म होगी जो हॉलीवुड को टक्कर देगी, लेकिन ये first look बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं होगा बॉस। ऐसी गलती माफी के लायक नहीं होती, आपने लाखों लोगों को चूना लगा दिया लिटरली। ऐसा poster तो फोटोशॉप पे मुश्किल से पांच दस रुपए की बिजली खर्च करके बन जाता, इसमें पांच सौ छह सौ करोड़ बजट खर्च करने वाली बात कहाँ से आ गई। सच में अगर इस poster की कोई तारीफ कर रहा है ना तो मुझे बुरा लगता है prabhas के लिए, उनके पास असली फैंस हैं ही नहीं फिर तो, क्योंकि अपने फेवरेट स्टार को नीचे गिरता देखकर अगर कोई उसकी गलती पॉइंट आउट नहीं करेगा तो वो सबसे बड़ा धोखा होगा किसी एक्टर के साथ। जो लोग खुद को prabhas का फैन बोलते हैं और ऐसी घटिया चीजों की तारीफ कर रहे हैं, पकड़ लो यही लोग जिम्मेदार हैं prabhas के डाउनफॉल के लिए। हम सपने देख रहे हैं पैन वर्ल्ड movie बनाने के, आप comic con जैसे इंटरनेशनल लेवल के इवेंट पे इस फिल्म को लॉन्च करने जा रहे हो, वहां जाके क्या दिखाओगे ये poster? मतलब Adipurush जैसी फिल्म बना के आपका मन नहीं भरा, अभी और कितनी बेइज्जती करवाना चाहते हो भाई। अरे लानत है ऐसी टेक्नोलॉजी और वीएफएक्स पे, जिसके सामने 12 साल पीछे रिलीज हुई फिल्म हजार गुना बेहतर दिखाई पड़ती है। सच सच बताओ, ये रावण वाला poster देखकर project k का first look इसके सामने खड़े होने लायक भी लग रहा है आपको किसी एंगल से? अब तो लिटरली मेरी आंखों में रावण की इज्जत बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि हम आज 2023 में 500-600 करोड़ खर्च करके भी वैसी फिल्म नहीं बना पा रहे हैं। अरे भाई, एक दूसरा नाम क्रिश का भी है, वो फिल्म उठा के देख लो, उसके लिए दिल में इज्जत आज भी उतनी है जितनी 2006 में थी। फिल्म मेकर्स को ये बात समझ लेनी चाहिए, हमें इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि आपने वीएफएक्स कितना असली या नकली बनाया, लोकेशंस कितनी रियल है वगैरह वगैरह। आपकी फिल्म के एक्टर का काम ऐसा होना चाहिए जो नकली चीज को भी असली समझने को मजबूर कर दे लोगों को, वो चीज सबसे ज्यादा मैटर करती है। बस ये 500-600 करोड़ का बजट बताने से जितना हवा बनता है ना किसी फिल्म का, उससे कई ज्यादा लोग जज भी करने लग जाते हैं उस फिल्म को, फायदे से ज्यादा नुकसान। सच में डर लग रहा है ये सोचकर project k का बजट कहीं सिर्फ बड़े बड़े स्टार्स को इस फिल्म में साइन करने पे खर्च तो नहीं कर दिया गया, जबकि कंटेंट के नाम पे हमें सिर्फ ये सस्ता फोटोशॉप और महाभारत का पैरोडी मजाक देखने को मिलेगा अंदर। कहाँ उम्मीदें थी कर्ण और कल्कि जैसे वॉरियर को देखने की, prabhas का first look Indian culture को रिप्रेजेंट करेगा comic con पे, ये सपने थे मेरे। लेकिन अब सच में एक्सपेक्टेशंस बहुत नीचे जा चुकी हैं, क्योंकि जो लोग ऐसे poster को अप्रूव कर सकते हैं वो क्या नहीं कर सकते। अब ये मत सोचना सिर्फ poster ही तो गड़बड़ है तो क्या हुआ, पूरी फिल्म में मामला अलग होगा, इतना कॉन्फिडेंस भी ठीक नहीं है। Adipurush के टाइम पे भी हम लोग यही बोल रहे थे, सिर्फ लुक खराब है, आगे तो पूरी फिल्म बढ़िया होगी। उसका फाइनल रिजल्ट क्या निकला हम सब ने देखा भैया। 21 जुलाई इंडिया में prabhas फैंस आप इस डेट को नोट करके रख लो, अगर जैसा poster है वैसा ही फिल्म का teaser trailer होता है तो ईमानदारी से अपने फेवरेट स्टार को फीडबैक देना, वरना ऐसी घटिया चीजों को सपोर्ट करोगे तो prabhas को लोग मोस्ट ओवररेटेड एक्टर बोलेंगे। अभी सिर्फ पब्लिक बोलेगी project k first look आपकी तरफ से दो शब्द नीचे Comments Section में। फटाफट ट्रेन की स्पीड से बिना किसी मिलावट इंतजार कर रही हूँ मैं, जल्दी जल्दी लिख दो। बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। Take care, bye bye.